रोहित शेट्टी को मिला खतरों के खिलाड़ी सीजन तेरह का विनर। कुछ ही दिनों पहले शुरू हुआ टीवी का सबसे चर्चित स्टंट बेस्ड शो खतरों के खिलाड़ी का तेरहवां सीजन शुरुआत से ही चर्चाओं में रहा है। हाल ही में मुंबई में शो का ग्रैंड फिनाले हुआ, जहां खतरों के खिलाड़ी सीजन तेरह के विनर को लेकर जानकारी सामने आई। अंकित तिवारी के कॉन्सर्ट में हुआ घमासान, दो लड़कियों के बीच मारपीट का वीडियो वायरल। मशहूर सिंगर अंकित तिवारी के म्यूजिक कॉन्सर्ट के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि इवेंट का पूरा माहौल बिगड़ गया। स्वदेश फेम अभिनेत्री गायत्री जोशी हुईं इटली में दर्दनाक सड़क हादसे की शिकार। स्वदेश फेम अभिनेत्री गायत्री जोशी पति विवेक ओबरॉय के साथ इटली में हैं। इसी दौरान अभिनेत्री एक दर्दनाक सड़क हादसे की शिकार हुई, जिसकी खबर ने फैंस की चिंता बढ़ा दी है। काजोल और कृति सेनन की फिल्म दो पत्ती में हुई शाहिर शेख की एंट्री, अभिनेता ने किया ऐलान। कृति सेनन और काजोल की आगामी फिल्म दो पत्ती में अब टीवी अभिनेता शाहिर शेख भी शामिल हो गए हैं। फिल्म का निर्देशन विज्ञापन फिल्म निर्माता शशांक चतुर्वेदी करेंगे। विक्की कौशल के साथ जमेगी रश्मिका मंदाना की जोड़ी, छावा की रिलीज डेट का हुआ ऐलान। मैडॉक फिल्म्स ने मंगलवार को अपनी फिल्म को एक लंबी लिस्ट जारी। इसमें छावा का नाम भी शामिल था। इस सूची में सभी फिल्म की रिलीज डेट के बारे में जानकारी दी गई थी। सिद्धिविनायक मंदिर पहुंची ऋचा चड्ढा, फुकरे थ्री की सफलता पर नवाया शीश। अक्षय ने मिशन रानीगंज के रियल हीरो जसवंत सिंह को बताया विनम्र, साझा किए पहली बातचीत के किस्से। रवि तेजा की टाइगर नागेश्वर राव का धांसू ट्रेलर जारी, पैसा वसूल एक्शन ने बढ़ाया उत्साह। रवि तेजा की pan India film Tiger Nageswara Rao का धांसू ट्रेलर जारी हो गया है। पैसा वसूल एक्शन और जबरदस्त डायलॉग्स ने फिल्म के लिए फैंस का उत्साह और ज्यादा बढ़ा दिया है। थलाइवर एक सौ सत्तर में हुई अमिताभ बच्चन की एंट्री, बत्तीस साल बाद धमाल मचाएंगे बिग बी रजनीकांत। हड्डी में अनुराग संग स्क्रीन साझा करते वक्त असहज हो गए थे नवाज, अभिनेता ने किया खुलासा। ऐसी ही अपडेट के लिए देखते रहिए entertainment digest metromirror dot com.